नमस्कार दोस्तों, great to India YouTube channel में आपका स्वागत है। तो आज हम इंटरनेट के related most important MCQ series करने वाले हैं। तो चलो 51 क्वेश्चन, और इससे पहले वाली सीरीज में मैंने 1 से 50 तक क्वेश्चन करवा दिए और ये सेकंड सीरीज है। सबसे पहला क्वेश्चन इसका 51 का, 51 Internet Explorer is develop by, के इंटरनेट एक्सप्लोरर एक है जिसे विकसित किया गया। तो इंटरनेट एक्सप्लोरर किसने विकसित किया था? ये एक, एक ब्राउजर है और माइक्रोसॉफ्ट ने विकसित किया था। तो सही आंसर होगा डी। नेक्स्ट, एक से दूसरे वेब पेज पर जाने को कहा जाता है, एक से दूसरे वेब जाने को क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है ब्राउजिंग। तो सही आंसर होगा 52 का B. Next, matching the following, मतलब एक सूची दे रखी है कि वर्डप्रेस क्या होता है, गोडैडी क्या होता है और बाइडू क्या होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, तो 53 का जो सही आंसर होगा, देखते हैं सबसे पहले का वर्डप्रेस। तो वर्डप्रेस ये क्या होता है? क्रिएट ए ब्लॉग बनाने के लिए, ये होता है ब्लॉग बनाने के लिए। और यहाँ पे सेकंड गोडैडी, गोडैडी क्या होता है? यहाँ पे एक ये होता है, यहाँ पे एक वेब होस्टिंग। और बाइडू क्या होता है? एक सर्च इंजन। तो इसमें सही आंसर होगा बी सी, सही आंसर होगा सी 53 का। नेक्स्ट 54, गूगल वाज फाउंडेड, तो गूगल कब बनाया था, स्थापना कब हुई थी गूगल की? तो वो हुई थी यहाँ पे 1998 के अंदर। सही आंसर होगा बी। नेक्स्ट, डाउनलोडिंग एक प्रक्रिया है जिसमें डेटा कंप्यूटर से कंप्यूटर में ट्रांसफ़र किया जाता है। तो यहाँ जो 55 का सही आंसर है वो है रिमोट और नॉकर। तो सही आंसर होगा ए। नेक्स्ट, गूगल की खोज सन स्टार उन वेब पेजों की खोज करेगा जिसमें सम्मिलित है। तो यहाँ पे जो 56 का सही आंसर होगा, तो ये क्या करेगा, यहाँ पे सन वेब पेज जो होता है तो सन से शुरू होने वाला कोई शब्द या सन से अंत होने वाला कोई शब्द, तो यहाँ से सन से शुरू होने वाला क्या करेगा, ये सर्च कर। सही आंसर होगा 56 का ए। नेक्स्ट 57, निम्नलिखित में से कौन सा उस वेब सर्वर के पते को संदर्भित करता है जो वेबसाइट की होस्टिंग की जाती है? तो वेबसाइट की जो होस्टिंग की जाती है वो यहाँ पे क्या है, वो है यूआरएल। तो यूआरएल जो होता है क्या होता है, uniform resource locator, uniform resource resource locator. Next, DNS का मतलब है यहाँ पे domain name system, domain name system. और जो मैक होता है, मैक एड्रेस जो होता है वो कितने बिट का होता है, वो होता है 48 बिट का। Next, matching the following, Facebook क्या है, ट्विटर क्या है और फ्लिपकार्ट। तो फ्लिपकार्ट क्या होता है, यहाँ पे ई कॉमर्स वेबसाइट है, और यहाँ पे ट्विटर एक जो है माइक्रो ब्लॉगिंग है, और फेसबुक क्या है, सोशल नेटवर्क। तो देख सकते हैं ए होगा और सी होगा और बी होगा। तो ए सी बी, ए सी बी मतलब यहाँ पे जो 58 का सही आंसर है वो है सी। नेक्स्ट, कि गूगल के सर्च क्वेरी में कंप्यूटर साइंस उन वेब पृष्ठों की खोज करेगी जिसमें आइदर कंप्यूटर या तो कंप्यूटर या science, the phrase the computer science मतलब वाक्यांश computer science, both computer and science but not necessary together, computer और साइंस दोनों शब्दों को लेकिन एक साथ होने की बाध्यता नहीं है। और तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा यहाँ पे सही आंसर बी। तो ये वेब पेजों में क्या करेगा, कंप्यूटर साइंस को ही सर्च करेगा। नेक्स्ट सिक्सटी, निम्नलिखित में से कौन सी ओएसआई लेयर एक छोर से दूसरे छोर तक त्रुटि खोज कर सुधार प्रदान करती है? मतलब ओएसआई लेयर जो है एरर डिटेक्शन, तो एरर डिटेक्शन वो होता है, वो किसमें होता है, ट्रांसपोर्ट लेयर में। ट्रांसपोर्ट लेयर जो होता है heart of OSI, heart of OSI किसे कहा जाता है, ट्रांसपोर्ट लेयर को कहा जाता है। नेक्स्ट सिक्सटी वन, एसएमएस की फुल फॉर्म, एसएमएस की फुल फॉर्म जो है वो है शॉर्ट मैसेज सर्विस, सही आंसर होगा इसका भी सी। नेक्स्ट जीपीआरएस, जीपीआरएस क्या होता है, जीपीआरएस जो होता है जनरल पैकेट रेडियो सर्विस, तो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्लाइंट साइड लिपि आमतौर पर वेब पेज पर कंप्यूटर प्रोग्रामों को निम्नलिखित द्वारा क्लाइंट साइड पर क्रियान्वित करने वाले संदर्भित करती है। तो यहाँ पे कह रहा है client side script is generally refer to the class computer program on the web that are executed client side by. तो यहाँ पे 63 का जो सही आंसर है उसे हम क्या बोलेंगे, वेब ब्राउजर। जैसे वेब ब्राउजर के लिए सबसे ज़्यादा पॉपुलर जो है अभी कौन सा अपना, गूगल क्रोम। और विंडो टेन के अंदर जो होता है बाय डिफॉल्ट कौन सा आता है वो आपको ध्यान रखना है, micro Microsoft Edge. Next question के 64 के the function of DNS convert to DNS का कार्य है। डीएनएस का कार्य क्या होता है, तो वो होता है यहाँ पे domain name into the IP address, मतलब डोमेन नेम के साथ आईपी पते को परिवर्तित करना। तो सही आंसर होगा इसका ए। 65 एचटीएमएल टैग सही संरचना निम्नलिखित में से कौन सी है? तो यहाँ पे सही संरचना जो है वो क्या होगा, सबसे पहले आएगा यहाँ पे एचटीएमएल, फिर यहाँ पे आएगा हेड, फिर हेड को बंद किया जाएगा, फिर बॉडी और बॉडी को बंद और फिर एचटीएमएल। तो सही आंसर होगा इसका बी। नेक्स्ट, निम्नलिखित का प्रयोग सर्वरों और नेटवर्किंग युक्तियों, मतलब यहाँ पे जो युक्तियों का मतलब है डिवाइस को सुदूर अभिगमन देने के लिए किया जाता है। तो यहाँ पे जो 65 का जो सही आंसर है वो है यहाँ पे बी, जिसे हम बोलते हैं एफटीपी। एफटीपी का मतलब ये फाइल को ट्रांसफ़र करने के लिए यूज किया जाता है। एसएमटीपी क्या होता है, ये मेल को ट्रांसफ़र करने के लिए यूज आता है। और ये जो होता है टेक्स्ट को ट्रांसफ़र करता है जो यूआरएल में। और ये टैलेंट जो होता है क्या होता है, एक रिमोट लॉगिन सिस्टम होता है, remote login system. Next 67, net पर किसी संसाधन का पता कहलाता है। तो यहाँ पे address of the resources on the net known क्या कहलाता है, ये ये कहलाता है यहाँ पे यूआरएल। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से पीपी की मतलब point to point protocol, PP का मतलब क्या होगा यहाँ पे point to point protocol, point to point protocol.
प्रोटोकॉल। कौन सी लेयर के साथ लिंक की स्थापना का उत्तरदायी होता है? तो यहाँ पे जो 68 का जो सही आंसर है वो है LSP। Next 69 Google Chrome में वर्तमान पेज को बुकमार्क करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की दबाई जाती है? तो बुकमार्क करने के लिए गूगल क्रोम में जो शॉर्टकट की है वो है control D. Next TCPI model में कितनी पर, परतें होती है? तो टीसीपीआईपी मॉडल में जो परतें होती है वो कितनी होती है? फोर। नेक्स्ट एफटीपी का प्रयोग निम्नलिखित के लिए किया जाता है। एफटीपी का जो यूज होता है फाइल ट्रांसफर के लिए किया जाता है। तो यहाँ 71 का सही आंसर होगा upload and download data from one computer to another over the internet. तो सही आंसर होगा 71 का सी। नेक्स्ट एसएमटीपी की पोर्ट की जो नंबर है वो कितना है? तो वो यहाँ पे एसएमटीपी पोर्ट का नंबर होता है वो है 25। नेक्स्ट निम्नलिखित में से क्या एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है? तो इसमें से एंटीवायरस सॉफ्टवेयर कौन सा है? अवीरा एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट ओसीआई मॉडल की निम्न परत में से कौन सा डेटा संपीड़न करता है? मतलब perform the data comparison. Data comparison किसमें होता है? वो होता है प्रेजेंटेशन लेयर में। तो 74 का सही आंसर होगा सी। नेक्स्ट निम्न में से कौन सा शब्द नेटवर्क सुरक्षा से संबंधित है? तो नेटवर्क से रिलेटेड जो सिक्योरिटी होती है वो कौन सा है यहाँ पे? तो वो है यहाँ पे फायरवॉल। नेक्स्ट 76 निम्नलिखित में से कौन सा नेटवर्क परीक्षण करने के लिए उपयोग किया जाता है? मतलब टेस्टिंग के लिए नेटवर्क के लिए क्या यूज किया जाता है? तो यहाँ पे 76 का जो सही आंसर है वो है पिंग। पिंग करते हैं जैसे कमांड प्रमोट ओपन करके, सीएमडी ओपन करके, कमांड प्रमोट ओपन करके पिंग लगाएंगे, जिससे हमको क्या करेंगे? Testing of the network. फिर आता है निम्न में से किस को 255, 255, 255 सौंपा जाता है? तो ये जो होता है ये क्या होता है? सबनेट मास्क होता है। क्या होता है ये? सबनेट मास्क। तो यहाँ 77 का सही आंसर है यहाँ पे डी। निम्नलिखित में से कौन सा सर्वर और कार्य स्थानों के मध्य संपर्क स्थापित करवाता है? तो यहाँ पे कह रहा है communication between the server and work stabilise कौन करता है ये? तो ये जो करता है ये करता है टर्मिनल एक्सेस पॉइंट। सही आंसर होगा सी। नेक्स्ट वाईफाई, वाईफाई की होगी वायरलेस फिडिलिटी, तो सही आंसर इसका डी। 80 सभी वास्तविक सुरक्षा और गोपनीयता जोखिम के उदाहरण हैं सिवाय, तो यहाँ जो 80 का जो सही आंसर है वो है यहाँ पे बी, स्पैम, जिसे हम अनवांटेड मेल कहा जाता है। अनवान अनवांटेड अनवांटेड मेल मेल उसे क्या कहा जाता है? स्पैम, या फिर हम कह सकते हैं जंक। नेक्स्ट प्रवृत्तियां का अध्ययन करने के लिए बड़े विक्रेताओं द्वारा उपयोग की जाने वाली प्रक्रिया, मतलब लार्ज रिटेलर स्टडी ट्रेंड्स जो होता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है डेटा माइनिंग।
आपराधिक कंप्यूटर को हटाए गए क्षतिग्रस्त फाइलों को पुनः प्राप्त करने और पढ़ने की व्यवस्था कानून प्रवर्तन व्यवस्था का एक उदाहरण है, तो उसे क्या कहा जाएगा? तो उसे कहा जाता है यहाँ पे कंप्यूटर फॉरेंसिक्स। सही आंसर होगा सी। नेक्स्ट, निम्नलिखित कौन सा खोज इंजन और निर्देशिकाओं के बारे में कौन सा सत्य है? तो यहाँ पे जो 83 का जो सही आंसर है वो है यहाँ पे ऑल ऑफ द अबव। तो ये जो दे रखे हैं ये सभी यहाँ पे जो है इसके बारे में सत्य दे रखे हैं। Next, client program world wide web के माध्यम से उपलब्ध इंटरनेट सेवाओं और संसाधनों तक पहुंचने के लिए उपयोग किया जाता है। तो ये जो उपयोग किया जाता है किसका किया जाता है? वेब ब्राउजर का। सही आंसर होगा बी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सर्च इंजन लगातार भेजता है और जो सर्वर के मुख्य पेज पर शुरू होता है और सभी लिंक चरणबद्ध तरीके से फॉलो करता है, उसे हम क्या कहा जाता है? तो उसे हम कहते हैं यहाँ पे स्पाइडर। सही आंसर होगा ए। इंटरनेट यूज, इंटरनेट क्या है? इंटरनेट जो होता है ये क्या होता है अपना 86 का आंसर आंसर है वो है पैकेट स्विचिंग। नेक्स्ट 87, किस देश ने सर्वाधिक इंटरनेट का उपयोग किया था? तो सर्वाधिक इंटरनेट का जो उपयोग किया था वो था यहाँ पे B China. 88, internet is govern by, मतलब इंटरनेट द्वारा साक्षित होता है। तो इंटरनेट जो होता है वो सक्सेस किससे होता है? वो होता है डब्ल्यू थ्री सी, मतलब world wide web consortium. Next, एक एप्लीकेशन में दूसरे लाइन में डेटा का हस्तांतरण रूप में जाना जाता है। तो मतलब यहाँ पे thanks of data from one another application is another line in noun क्या कहते हैं उसे? तो उससे कहते हैं डायनामिक डेटा एक्सचेंज। सही आंसर डी। हार्डवेयर एड्रेस को किस रूप में जाना जाता है? तो फिजिकल एड्रेस को किस रूप में जाना जाता है? तो वो जाना जाता है मैक एड्रेस के रूप में। और मैक एड्रेस के बारे में ध्यान रखना, ये जो होता है 48 बिट्स होता है। Next, MAC stand for, MAC की जो फुल फॉर्म होती है वो होता है मीडिया एक्सेस कंट्रोल। सही आंसर होगा 91 का डी। 92, मैक एड्रेस, मैक एड्रेस में आईपी एड्रेस को क्या ट्रांसलेट करता है? तो ये जो ट्रांसलेट करता है वो करता है address resolution protocol. Address resolution protocol इस शॉर्ट फॉर्म जो थी A R P. Next, E M I. E M I की जो फुल फॉर्म होती है वो क्या होती है यहाँ पे? वो होती है इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिटी। सही आंसर होगा बी। एप्लीकेशन श्रेणी के साथ आईओटी सेटअप में स्मार्टफोन का उपयोग किया जा, जा सकता है। तो यहाँ 94 का जो सही आंसर है वो है C four application. Cable TV और डीएसएल के उदाहरण हैं। केबल टीवी और डीएसएल जो होते हैं ये किसके उदाहरण है? तो ये उदाहरण है अपने यहाँ पे मैन के, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क के।
किसका उपयोग करने से ईमेल एड्रेस याद करने की आवश्यकता नहीं होती है? तो याद करने की आवश्यकता नहीं होती है वो कौन सा है? यहाँ पे 96 का सही आंसर होगा, वो होगा एड्रेस बुक्स। एड्रेस बुक्स में यदि सेव कर देंगे तो आप उनको याद करने की आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट, किस विषय में बताता है? मतलब tell what the mail of the all about mail C C B C C O two. तो यहाँ पे जो होता है 97 का जो सही आंसर है वो है डी, सब्जेक्ट के बारे में। सब्जेक्ट में क्या होता है? शॉर्ट विषय के बारे में बताता है। ईमेल अकाउंट का स्टोरेज एरिया जहाँ सभी मेल स्टोर होती है उसे क्या कहा जाता है? तो सभी मेल जहाँ स्टोर होती है तो उसे कहा जाता है मेल बॉक्स। ईमेल एड्रेस का पहला भाग को बताता है, तो ईमेल एड्रेस का जो पहला भाग होता है वो होता है यूज़र नेम। तो सही आंसर होगा 99 का बी। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा ईमेल क्लाइंट है? तो ईमेल क्लाइंट जो होता है वो कौन सा होता है? आउटलुक। तो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा ए। यदि ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।